आप देख रहे हैं के वोट सेस्टेश मैं हूँ आपके साथ आनंद आज आपको सिधे लिए चलते हैं सारंजीले के मसरक प्रखन के ग्राम पंचायत राज मदारपूर में जहां मीना देवी मुख्या के पद पर निर्वाचित हुई हैं वो भी अपार वोटों से चलिए आपको उनके प्रतिनदी से मिलाते हैं जो जितेंदर सिंग है जो अमनऊर कॉलेज में साइकलोजी के असिस्टंट प्रोफेसर हैं चलिए इनसे जानने का प्रयास करेंगे कि अ नंयमें 5 सालों में किन किन मुद्दों पर किन किन मत्पूंड कारियों पर इनका फोकस होगा ताकि जनता Tay는 जनार दन के बीच इनकी पहुंच बहुंच सके और फिर ये दुबारा अपने पद पर काभी जो सके चलिए हमारे सामने हैं मुख्या परतिनेदी डॉक्टर जितंदर सिंग जी जो पेशे से असिस्टेंट प्रोफेसर है अमनोर कोलेज में चलिए सर बताया जाए कि क्या होगा आपका पा दूसरा चीज दूसरी चीज कि मैं अपने पंचायत के सम्मानित मतदाता मालिकों को नमस्कार करूंगा कि उन्होंने मुझे पर विश्वास किया और अपना भारी मत देकर मेरे माता जी के पक्ष में उन्हें बिज़ई बनाने का कार्श किया और मैं अभारी रहूंगा उन कुछ नीच छोटा बड़ा दारू मुर्गा से हटकर मेरे पक्ष में मद्दान करने का काम किया भी कहा था कि पंचायत में अभी तक कोई भी ऐसी बेसिक सुविधा नहीं है जो हमारे यहां उपलब्द हो और मैं उन सभी चीजों पर कार्श करने का काम करूंगा जैसे मैंन वैसी नहीं है जैसी होनी चाहिए यहां तक कि हमारे पंचायत में अभी तक सभी लोग को राशन कार्ड भी मुहया नहीं करा गया है ब्रिदा पेंशन बिद्वा पेंशन और बिकलांग पेंशन से भी लोग बंचित हैं इंद्रा आवाज से बहुत सारे लोग वैसे बंचित हैं जिनको रहने के लिए एक छत भी नहीं है लेकिन पुर्व के परतिनीधियों द्वारा ऐसा कोई कार्ज नहीं किया गया है जिन से समाज में या यहां रहने वाले लोगों को बेसिक सुबीधा मिल सके में इन सारी बेसिkes बिदा जो भी है जो इनकी जरूरते हैं रासन काडुआ पेंसन की सुवीदा होई आवाज की सुवीदा होई पढ़ाय लिखाए को आगे बराने के लिए लाइबरेडी की बिवास्ता हो ने चाहिए उसकी बिवास्ता होई वह सारी चीजह मैं करने का प्रि चाहे जो भी मुख्या जीत कराते उनका डिमांड था कि यदि कई वार्डों को मिला कर दो तीन वार्डों को मिला कर दी मिनी पूस्त कालाय खोल दिया जाता तो हम गड़ीब छात्र छात्राओं को भविस में काफी सहुलियत होती और निर्धन छात्र छात्र जो होते हैं उन् पढ़ाई में निर्वाचित मुख्या के पत पर अपाही चुके हैं तो लगे हाथ आपी अभी बता दीजे क्या कर पाएंगे बिलकुल मैंने सुना भी था बच्चों ने डिवांड भी किया था और उनकी इक्षा भी है कि हम पराई लिखाई करें और हमारी भी इक्षा है कि चुकि बच्चे पढ़ेंगे तो कल के भवी सुबही है और मैं इस पर पाहल भी करूँगा मैंने खुद भी कहा था कि हमारे पंसायत में एक लाइबरेरी होनी चाहिए दो तीन चार वाट पर भी होनी चाहिए चुकि बच्चे वहाँ कम से कम बैठने तो जाएं बैठने जाएंगे तो एक परहाई का महौल बनेगा बैठते बरते सीखना सुरू करेंगे चुकि यहां सिख्चा कास्तर एकदम निमनस्तर का है लोगों ने इस पर कभी ध्यान ही नहीं दिया मैं इस पर बात करूँगा और परियास करूँगा कि यह सारी सुभिधाय उनको उपलवड कराई आपके पिछले जो मुखिया थे उनके कार्जकाल में उनके पांच सालों में अक्सर जो ग्रामिन सरक है वहां गौंदगी का आमबार लगा है चाहिए आप जिस सरक से पार करेंगे वहां समस्या है इसके निदान के लिए आप क्या करेंगे अब वोदो पूर्व के मुखिया जो किया आपने कही दिया उन पर हमको ज़्यादा ठिपा ठिपनी तो नहीं करनी है मुझे दिख रहा है चुकि मेरा पंचायत है और पांच गाओं का पंचायत है तो अगर मगुरहा मेरा घर है तो धावरी मदारपुर सनकौली और सिरसा जलालपुर मेरा आंगन है और आंगन और घर में बहुत की दूरी नहीं होती है मैं उन समस्याओं से आउगत हूँ और हर संभव परियास करूँगा कि उन समस्याओं का निदान हो और याथा सिक्र हो हुआ हुआ है